हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मात्र 10 मिनट में इंस्टेंट सूजी का ढोकला। ये बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड, देर किस बात की, चलो शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले ली है एक कटोरी बारीक वाली सूजी। आप बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हो। अब उसी के साथ हम ले लेंगे एक कटोरी दही। तो मेरी थोड़ी पतली दही है, अगर आपकी गाढ़ी हो तो आप आधी कटोरी ले लीजिए। और अब इसमें डालेंगे दो हरी मिर्ची और आधा इंच अदरक के टुकड़े को कूट लिया है। एक चम्मच चीनी डालेंगे और स्वाद के अनुसार ही हम नमक डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो सभी चीज़ों को सबसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये थोड़ी गाढ़ा बैटर है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ। तो दही की कटोरी में ही मैंने तीन से चार चम्मच जितना पानी ले लिया है और अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो इसे हमें बहुत पतला बैटर नहीं बनाना रहता है, गाढ़ा सा ही बैटर बनाकर रखना होता है। अब इसे हम ढककर रेस्ट पे रख देते हैं दस मिनट के लिए। और यहाँ मैंने ले लिया है थाली और थाली को मैं ऑयल से ग्रीस कर दूँगी और इसे मैं स्टीम होने के लिए रख दूँगी। दस मिनट बाद हम देख लेते हैं तो हमारी सूजी है वो अच्छे से फूल चुकी है। अब मैं इसमें डालूँगी वन फोर्थ टीस्पून जितना बेकिंग सोडा और इसे अच्छे से मैं मिक्स करके फेंट लूँगी। तो मैंने अच्छे से फेंट लिया है। मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करती हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा थिक बैटर लग रहा है। तो अच्छे से ये मिक्स हो गया है। हम चलते हैं गैस की ओर। मैंने रख दिया है कढ़ाई। कढ़ाई में स्टीम होने के लिए बर्तन रख दिया था और अब हम हिलाते हुए इस बैटर को थाली में ऐड कर देंगे। तो डालने से पहले एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना। अच्छा, तो हमने अच्छे से मिक्स करके थाली में डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से फैला लेते हैं। तो ये अच्छे से सब जगह फैल चुका है और अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम लाल मिर्ची छिड़क देंगे और थोड़ा सा है हम गीला हुआ नारियल। बहुत अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड। और इसे हम स्टीम होने के लिए कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। तो 15 मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। तो हमारा ढोकला बहुत ही अच्छा फूल चुका है। तो हम चाकू से एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। अब तड़का तैयार कर लेते हैं। तो मैंने तड़का पैन में एक बड़ा चम्मच भर के तेल डाला है। अब आधा चम्मच डालेंगे राई, वन फोर्थ टीस्पून ऐड करेंगे इसमें हम जीरा। इसी के साथ एक चम्मच हम ऐड करेंगे तिल। तिल से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसे तड़तड़ाने देंगे। दो कट बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और थोड़े से करी पत्ता को फ्राई कर लेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे। और तड़का तैयार हो गया है। हम बंद कर देते हैं और इसे ले जाते हैं अपने ढोकले के पास।
तो ढोकले के ऊपर चम्मच से हम डाल देंगे और अच्छी तरह से फैला देंगे। तड़का सभी जगह अच्छे से डालिए, तभी ढोकले का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो लीजिए, हमने बहुत अच्छे से तड़के को फैला दिया है और अब हम थोड़ा धनिया से गार्निश कर देंगे। तो अच्छी तरह से धनिया डालिए। तो हमने धनिया डाल दिया है। अब थोड़ा सा हम नारियल का बुरादा ऐड कर देंगे और अब इसे हम कट करेंगे। तो फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। तो फ्रेंड, ये बहुत जल्दी बन जाता है और केवल 10 मिनट में बनता है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दीजिए या सुबह के नाश्ते में बनाइए, बहुत झटपट से बन के तैयार हो जाता है। और ये बहुत ही स्पंजी भी बना है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए कितनी अच्छी जाली पड़ी है और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी जाली है और एकदम स्पंजी ढोकला बनके तैयार हो गया है फ्रेंड। तो इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करो। Thank you.